दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है ये कॉम्बो के ऊपर है। जैसे कि दोस्तों आप लोग इस वीडियो में देख भी सकते हैं, हमारे हाथ में एक ये कॉम्बो है और ये कॉम्बो दोस्तों फ़ोन से बिल्कुल बाहर निकल चुका है। यानी कि जो हमारा फ़ोन है और फ़ोन का जो हमारा ये folder है, ये folder उखड़ गया है दोस्तों। उखड़ने का मतलब दोस्तों ये होता है कि फ़ोन से हमारा folder बाहर निकल गया है और आधा हिस्सा फ़ोन के अंदर में लगा है और आधा बाहर निकल चुका है, इस तरीके से, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं निकाल करके, क्योंकि दोस्तों ये जो हमारा कॉम्बो है अगर इस तरीके से अगर हम यूज करेंगे फ़ोन फ़ोन को तो ये हमारा ठीक ठाक कॉम्बो है, ये कहीं से भी क्रैक है नहीं, लेकिन अगर इस तरीके से हम यूज करेंगे तो ये टूट जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसको हम निकालेंगे पूरे कॉम्बो को और निकालने के बाद इसको हम फिट करके दोबारा से आप लोगों को दिखाएंगे कि किस तरीके से इसको सेफ तरीके से बिल्कुल हम दोबारा से इसी कॉम्बो को लगा देंगे और ये हमारा कॉम्बो प्रॉपर वर्क करने लगेगा। तो इसके लिए दोस्तों हम फ़ोन को अपना कर लेते हैं स्विच ऑफ। दोस्तों जब फ़ोन को हम स्विच ऑफ कर लेंगे उसके बाद दोस्तों इसका जो बैक पैनल होता है ना, इसको हम खोलते हैं। और दोस्तों बैक पैनल खोलते टाइम में ध्यान ये देना है कि जो हमारा ये folder फ़ोन से बाहर निकल गया है ये बिल्कुल सेफ़ रहे। तो इस तरीके से दोस्तों हम पैनल को जब ओपन कर लेते हैं उसके बाद दोस्तों हम पेच होता है फ़ोन का, जो स्क्रू वगैरह लगा होता है फ़ोन में, उसको हम ऐसे ओपन कर लेते हैं। और उसके बाद दोस्तों सबसे पहले हम बैटरी और उसके बाद जो folder का जो पत्ता होता है उसको हम निकाल के रिमूव करके उसके बाद हम बैटरी निकाल लेते हैं। और बैटरी निकाल लेने के बाद जो हमारा ये folder का पत्ता होता है दोस्तों, इसको सबसे पहले ऐसे हटाते हैं और हल्का सा हिट दे लेते हैं। तो अगर पूरा कॉम्बो आपका निकला है तो विदाउट हिट ही ऐसे इस तरीके से निकल जाएगा, क्योंकि ये folder में दोस्तों कॉम्बो बिल्कुल ही बाहर निकल गया था folder. और इसके बाद दोस्तों इसके अंदर जो हमारा folder होता है फ़ोन में जहाँ पे चिपका रहता है, तो इसके साइड साइड में दोस्तों ग्लू लगा होता है। तो इस ग्लू को दोस्तों हम चिमटी के थ्रू प्रॉपर बिल्कुल साफ़ कर लेते हैं, क्लीन, ताकि इसके अंदर जो भी डस्ट वगैरह हो वो प्रॉपर निकल जाए। उसके बाद दोस्तों हम ग्लू से पेस्ट कर लेते हैं। दोस्तों ये जो हमारा ग्लू होता है ये folder चिपकाने के लिए ही होता है और इसको इस तरीके से पेस्टिंग करते हैं ग्लू को कि बिल्कुल ये प्रॉपर जो है हमारा कॉर्नर पे लग जाए, ताकि हमें folder जब चिपकाएं तो folder आसानी से चिपक जाए। तो ग्लू हम लगा लिए हैं दोस्तों और इसके बाद इस folder को हम फ़ोन के अंदर फिट करेंगे जो इसका क्रोम होता है।
तो ये देखो दोस्तों, ये इसका जो फ्रेम है, फ्रेम के ऊपर में दोस्तों इस folder को हम अभी लगा दिए, क्योंकि ये दोस्तों हमारा folder पूरा निकल गया था बाहर। तो अभी हम ये ऊपर में ग्लू लगाए हैं और ग्लू लगाने के बाद इस तरीके से हम folder को प्रॉपर चिपका लिए हैं। दोस्तों जब ये folder हमारा ये प्रॉपर चिपक जाता है तो एक बार चारों तरफ से चेक कर लेते हैं कि folder हमारा कहीं पे उठा तो नहीं है। अगर कहीं पे दोस्तों अगर उठा दिखता है तो उसको हल्का सा प्रेस करके दबा लेते हैं ताकि हमारा ये प्रॉपर सही तरीके से folder बैठ जाए। दोस्तों जब folder प्रॉपर बैठ जाता है उसके बाद इसका जो display का जो पत्ता होता है उसको हम मदरबोर्ड से लगा लेते हैं और इसको लगाने के बाद हम बैटरी को भी प्रॉपर लगा लेते हैं और बैटरी को प्रॉपर लगा करके बैटरी कनेक्टर को कनेक्ट कर देते हैं मदरबोर्ड से। और उसके बाद दोस्तों हम पावर बटन को प्रेस करते हैं और पावर बटन को प्रेस करने के बाद अपना folder को चेक करते हैं कि folder को जो हमने निकाल के लगाया है दोबारा से वो folder हमारा ठीक है कि नहीं है। क्योंकि कभी कभार क्या होता है दोस्तों कि हमारा folder लगाने निकालने में ही डैमेज हो जाता है। तो ये काम आप लोगों को बिल्कुल नहीं करना है। folder को बिल्कुल तसल्ली से निकालिए और तसल्ली से निकाल लेने के बाद दोबारा से उसको चेक कर लीजिए और चेक करके दोबारा से फिर इस फ़ोन के अंदर में फिट करिए। तो अभी हमने दोस्तों इसको फिट कर लिया है और पावर बटन को प्रेस कर दिया दोस्तों। तो ये अभी आप देख सकते हैं ये हमारा पूरा फ़ोन अभी ऑन हो रहा है। और इसके ऊपर साइड में दोस्तों जब हम folder चिपका लेते हैं तो हल्का हल्का सा ग्लू रहता है, उसको हम बारीकी से बिल्कुल या हाथ से या कपड़े से बिल्कुल साफ़ कर लेते हैं कि जो हमारा ये ग्लू है वो ग्लू बाहर साइड ना दिखे। इसके बाद दोस्तों ये हमारा आप लोग देख सकते हैं पावर की दबा दिए हैं और ये पूरा फ़ोन हमारा अभी ऑन हो चुका है और ये देख भी सकते हैं आप लोग। तो दोस्तों उसके बाद हम क्या करेंगे, पीछे का ये हमारा ये क्लैंप जो होता है मदरबोर्ड का, उसको ऊपर में लगा के दोस्तों सारा पेज को लगा लेते हैं हम। उसके बाद दोस्तों इसको लगाने के बाद ऊपर साइड में हम ये फ़ोन का जो कवर होता है उसको लगा लेते हैं। उसके बाद दोस्तों ये तीन रबड़ जो होता है ये तीनों को रबा रबड़ को लगा करके हम folder को पैक कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हम हमारा जब folder निकल जाता है तो उसको इस तरीके से हम पेस्टिंग करके दोबारा से पैक कर लेते हैं ताकि हमारा folder बिल्कुल सेफ़ रहे और फ़ोन भी हमारा बढ़िया वर्क करे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक आप लोग शेयर करिएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं अभी हम folder हमारा ये उखड़ चुका था तो इसको अभी हम पेस्ट करके चिपका दिए हैं और हमारा फ़ोन अभी बिल्कुल रेडी है यूज करने के लिए। Thank you friends.